इंडियन प्रीमियल लीग की टीम रॉयल चैलेंजस बैंगलोर ने गुरुवार को भारतिय टीम के पूर कोच गेरी केस्टन को अपना मुख कोच न्यूट किया है केस्टन पूर कोच डेनिल विटोरी का स्थान लेंगे कस्टन ने भारत को 2011 में विश कप का खिताब दिलाया था कस्टन पिछले सीजन में बैंगलोर के साथ बतोर बल्लेबाजी के रूप में मौजूद थे बैंगलोर का मुख कोच बनने पर कस्टन ने कहा मुझे पिछले सीजन में विटोरी के साथ बैंगलोर टीम में काम करने का मौका मिला था जिसका मैंने काफी लुफ्त उठाया था मैं बैंगलोर के साथ अपना सफर जारी रखने के लिए पूरी तरह से तियार हूँ उन्होंने कहा मैं टीम प्रमधन का मुझे इस पत्के लाइक समझने के लिए शुक्री आदा करता हूँ उमीद है कि आने वाले दिनों में हम सफल रहेंगे वही बिटोरी ने कहा आठ साल बैंगलोर के साथ बिताने के बाद टीम का शुक्र गुजार हूँ मैंने इस टीम के साथ एक खिलाडी और एक कोच की दोनों तौर पर काम किया है मैं फ्रेंचाईजी को बधाई देता हूँ अमन यादो पंजाब केसरी दिल्ली अमन यादो पंजा बाद।